पठन गणित वेस्ट बंगाल बोर्ड कक्षा सात। स्वयं करो तीन दशमलव चार बनाने से पहले हम कुछ समानुपातिक पद को कैसे ज्ञात करते हैं वो सीख लेते हैं। जैसे क्रमिक समानुपात, इससे पहले हमने सीखा था कि क्रमिक समानुपात क्या होता है। यदि तीन संख्या क्रमिक समानुपाती है तो ए बी सी तीनों क्रमिक समानुपाती है तो क्या हो जाएगा, ए पहला पद हो जाएगा, बी मध्य पद के दोनों पदों का मतलब द्वितीय और तृतीय पद में बी आ जाएगा और चतुर्थ पद क्या हो जाएगा, सी। तो इससे संबंध क्या बनता है, ए अनुपात बी को लिख सकते हैं ए बटा बी बराबर बी अनुपात सी को लिख सकते हैं बी बटा सी, और गुना करेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन या तिर्यक गुना जिसे बोलते हैं हम, तो क्या हो जाएगा बी स्क्वायर मतलब मध्य पद का स्क्वायर बराबर प्रथम पद गुने तृतीय पद। तो संबंध क्या बनता है क्रमिक समानुपात में, मध्य पद का स्क्वायर बराबर क्या होता है, प्रथम पद गुना तृतीय पद। अब समानुपाती रहने पर चार चारों संख्या अगर चार समानुपाती हो, चार संख्या जैसे अनुपात में चार संख्या होता है ना, एक दो तीन चार, अगर चार संख्या वाला समानुपाती हो तो और उसमें कोई एक पद मिसिंग हो, जैसे चतुर्थ पद मिसिंग हो, नहीं दिया गया हो, उसे ज्ञात करना हो तो कैसे ज्ञात करेंगे, तो इसे हम सीखते हैं। मान लो ये तीन अनुपात छः समानुपात सात अनुपात, ये चतुर्थ चौथा पद नहीं दिया हुआ है, इसे कैसे निकालेंगे ये सीखेंगे आज हम। इसे निकालने के लिए क्या करेंगे हम, सबसे पहले भिन्न में बदल देंगे, तीन बटा छः बराबर सात बटा बॉक्स हो जाएगा, फिर क्रॉस गुना करेंगे तो तीन गुना बॉक्स बराबर सात गुना छः, फिर तीन से काट देंगे, तीन दूनी का छः, तो बॉक्स बराबर क्या हो जाएगा चौदह। इसका एक फॉर्मूला भी होता है, उसके इसको यहाँ पर लिख लेते हैं। चतुर्थ पद मतलब होता है, हमें पता है प्रथम गुने द्वितीय बराबर तृतीय, प्रथम गुने चतुर्थ होता है। प्रथम गुने चतुर्थ बराबर क्या होता है, द्वितीय गुने तृतीय, मतलब दोनों मध्य पद और दोनों बाह्य पद। तो चतुर्थ पद बराबर हो जाएगा द्वितीय गुने तृतीय बटा में प्रथम। इस फॉर्मूला के हिसाब से भी हम डायरेक्ट निकाल सकते हैं। चतुर्थ पद निकालना है तो क्या हो जाएगा? चतुर्थ पद बराबर द्वितीय पद क्या है? छः गुना तृतीय पद सात, प्रथम पद क्या है? तीन। काट देंगे, तीन दूनी का छः, सात दूनी का चौदह। आप ऐसे भी निकाल सकते हो। उसी तरह अगर प्रथम पद ज्ञात करना होगा तो क्या हो जाएगा? इस नियम के हिसाब से प्रथम पद बराबर हो जाएगा द्वितीय पद गुना तृतीय पद बटा में चतुर्थ पद। और सवाल दिया हुआ है इस तरह से तो क्या करेंगे? जैसे सवाल है, आप मान लो प्रथम पद निकालना है, प्रथम पद अनुपात आठ समानुपात तीस अनुपात बीस, मतलब पहला पूछना लाना है और दिया क्या है, दूसरा, तीसरा और चौथा। तो क्या लिखेंगे? दूसरा तीसरा गुना आठ गुने तीस, नीचे क्या हो जाएगा चतुर्थ पद मतलब बीस, काट देंगे, दो चौके आठ, चार तीन बारह। और इसी तरह अगर द्वितीय पद जानना होगा तो क्या हो जाएगा इसका इस नियम के हिसाब से द्वितीय पद बराबर हो जाएगा प्रथम गुना चतुर्थ बटा में तृतीय। यदि सवाल दिया हुआ है पाँच अनुपात आठ समानुपात ये निकालना है बॉक्स अनुपात चौंसठ, तो क्या हो जाएगा? द्वितीय निकालेंगे कैसे? प्रथम गुना चतुर्थ, प्रथम गुना चतुर्थ मतलब आठ गुना चौंसठ, नीचे क्या बचेगा तब? तृतीय। अरे उल्टा लिख दिया, मतलब इसे निकालना था, इसे निकालना था, यहाँ आठ, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? प्रथम, प्रथम क्या है? आठ या पाँच है, पाँच गुना चौंसठ, तृतीय दिया हुआ है आठ, आप काट देंगे, आठ आठ चौंसठ, आठ पाँच चालीस, ठीक है। उसी तरह अगर तृतीय पद जानना है चारों पदों में से तो क्या होगा? तृतीय पद का फॉर्मूला हो जाएगा प्रथम गुना चतुर्थ, नीचे आ जाएगा द्वितीय।
और आपको सवाल दिया हुआ है सोलह अनुपात बारह समानुपात एक बॉक्स अनुपात तीन, तो क्या हो जाएगा? तृतीय पद निकालना है तीसरा वाला, तो कैसे निकलेगा तृतीय पद बराबर प्रथम चतुर्थ, मतलब सोलह गुने तीन, नीचे क्या आ जाएगा बारह, काटेंगे तीन एकम तीन, तीन चौके बारह, चार चौके सोलह, बराबर चार। ठीक है, अब मान लो चतुर्थ समानुपाती नहीं है, अब क्या है क्रमिक समानुपाती और तृतीय पद निकालना है। मतलब अगर आपका इस क्रमिक समानुपात का नियम क्या होता है, मध्य मध्य संबंध, मतलब संबंध क्या होता है, मध्य का स्क्वायर गुने बराबर प्रथम गुना तृतीय। इस नियम से हम बनाएंगे क्रमिक समानुपात को। कैसे, अगर आपको मान लो दिया हुआ है तृतीय पद निकालना है तो कैसे निकालेंगे? तो सवाल अगर होगा प्रथम पद दिया हुआ है और मध्य पद दिया हुआ है, निकालना क्या है तृतीय पद, तो कैसे निकालेंगे? मध्य पद का स्क्वायर प्रथम और तृतीय, तो इन दोनों का स्क्वायर कर देंगे तो छः गुना छः बराबर हो जाएगा तृतीय गुना नौ गुना तृतीय, चलो नौ गुना तृतीय, तो तृतीय पद बराबर क्या हो जाएगा छः गुना छः बटा में नौ, काटेंगे तीन तरीके नौ, तीन दूनी के छः, तीन तरीके तीन दूनी का छः बचा चार। इसको अगर इस तरह से निकाले तो क्या लिखाएंगे, नियम के हिसाब से तृतीय पद बराबर हो जाएगा मध्य का स्क्वायर बटा में प्रथम। देखो इस तरह से निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, तृतीय पद निकालना है तो मध्य क्या दिया हुआ है छः छः, तो छः गुना छः स्क्वायर आ गया, प्रथम दिया हुआ है नौ, काटेंगे तीन दो दो चार। उसी तरह अगर प्रथम पद निकालना होगा तो नियम क्या हो जाएगा, प्रथम बराबर हो जाएगा मध्य का स्क्वायर बटा में तृतीय। और सवाल दिया हुआ है आपका बॉक्स अनुपात आठ समानुपात आठ अनुपात सोलह, निकालना है प्रथम पद, तो तीनों क्या है क्रमिक समानुपात है, एक साथ रहना, अगर मध्य पद बराबर हो तो उसे क्रमिक समानुपात कहते हैं। तो मध्य पद बराबर है, दोनों एक ही है ना, तो कैसे निकालेंगे क्रमिक प्रथम पद, तो प्रथम पद बराबर हो जाएगा मध्य का स्क्वायर मतलब आठ गुने आठ, नीचे सोलह। काटेंगे, आठ दूनी का सोलह, दो दूनी का चार बराबर दो चौके आठ, चार। अब क्रमिक पद अगर निकालना है, मध्य पद मिसिंग है तो निकालना है तो कैसे निकालेंगे? मान लो आपको दिया हुआ है अनुपात पच्चीस, अनुपात मध्य पद गायब है, फिर मध्य पद गायब है इक्यासी। तो मध्य पद का फॉर्मूला क्या होता है, यह लिखा हुआ है। मध्य पद का स्क्वायर बराबर क्या होता है, प्रथम गुना तृतीय। तो क्या हो जाएगा फॉर्मूला, हमारा नियम क्या हो जाएगा मध्य पद का, मध्य बराबर हो जाएगा, मध्य पद बराबर प्रथम गुना तृतीय, प्रथम गुना तृतीय का रूट। तो इसको कैसे निकालेंगे, प्रथम क्या है पच्चीस, तो पच्चीस गुना इक्यासी का रूट, पच्चीस का रूट कितना होता है पाँच, और इक्यासी का रूट होता है नौ, इस गुना कर देंगे तो पैंतालीस। ठीक है, हम सीख गए कि अगर चतुर्थ समानुपाती हो तो कैसे रिक्त पद को कैसे निकालते हैं, और क्रमिक समानुपाती हो तो रिक्त पद को कैसे निकालते हैं। अगले वीडियो में हम स्वयं करो तीन दशमलव चार को बनाएंगे। इस चैनल में आने वाले वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।